पियार सरकार इन दिनों महिलाओं को लेकर कई तरह की उजनाये चला रही है ताकि महिलाश स्वसक्त बने और उनकी रूजगार के आउसर मिल सके उनको उसमें कितनी सचाई है और सरकार की यूजणा कितने दरातल पर उतर रही है या देखने वाली बात है पटना के नया टोला में महिला खुद स्वालम भी बन रही है और केक और बैकरी इस्टिचूट खोल कर महिलाओं को रोजगार देने की बात कह रही है ऐसे में इस पूरे मामले का जायजा लिया है पटना से समधाता अमीत वर्मा ने आप पटना के नया टोला में तश्विर दिखा रहे हैं जहां पर केक मना जारा और तरह तरह के समान है वह बनाए जा रहे हैं जिसको लेकर महिला जो है अभी खुद तालंबी बनती दिखाई दे रही है आपकेक बनाए तक हम लोगों ने केक, कूकी, बर्गर, बढ़, बर्गर बन, पाव और अब आज हम लोगों ने कपकेक बनाया तो सबतेख बहुत अचछा टेश्ट है और सब बहुत अच्छा से मतलब मैम सिखा रही हैं हम लोगों को हम लोग को अच्छा लग रहा है सीखने में बनाने में तो अब नहीं को आपको साहता मिल पाई हैं तो अब हम यहां कुछ ही नहीं वेसी वेवस्ता कि कहीं बच्चो को बेजा जाए और हम लोगों सेफ जगह भी नहीं लगता क्या है कि मैरा तो यहां घर पास में है तो बहुत अच्छा लग रहा है मेडम केक बनाए जा रहा है किस पर से क्या लगता है रोजगार के अपसर इसमें तलास है अब बेशक अभी तो घर में ही मैं तो बचों को खिला रही हूं लेकिन अगर आगे प्रोसे बना रहेगा तो मैं हॉस से ही सेल करूंगे मार्केट में अगर बैस्ट लगा तो मैं बना सब्सक्राइब करती है और सब्सक्राइब करती है और सरकार जो योजना की बात करती है वो कितना ध्राचल पर उतल पाती है आने वाला समय बताएगा फिलहाल जो है महिला खुद कई तरह के प्रोड़क्ट बना रही है जिससे उनको अपने खुद रोजगार के अफसर पड़ान होंगे पटना से रफ्तार मीदिया के लिए अमीत बर्मा अप्सौर्का मेरे साथ इस पुलेटी में अतना ही देखते रहे हैं रफ्तार मीडिया नमस्कार